अबिशेक रड़ी और सीदेवी मैडम डबल बेंच पे ये सुनवाई चल रही थी और इसमें जो सरकार की दरफ से जो जीपी है उन्होंने ये सब्मिट किया है कि इनको अगर छोड़ा गया तो फिर से सिडी का महल खराब होगा और फिर से दंगे फसाद होंगे और पब्लिक है हम लोगों सबने मिलके ये अब रस्तुत किया है कि यह जो पूरे केस बेवनियाद है जो भी पूराने केस वे थे वह पूरे केस में एक्विटल आया इनके ऊपर कोई भी केस थाबित नहीं हुआ है और जो यह यह केस डाला गया है जो भी इसमें बोला आया नहीं बोला यह सब कानूनी मामला है और यह मेले है इनको जो फ्यूचर में अभी इलेक्शन आने वाले मंगूर इलेक्शन में यह जाके प्रचार ना करें पुरा पॉलेटिकल दबाव से इनको डीले करते हुए इनकी सुनवाई पे तारीक पे तारीक मिलती जा रही है और इनका फैसला फैसे पुलना यहीं है कि कोई भी जर्म से प्रेम रखता हैं वो कोई गुणाह नहीं है तो इस कारण से उनको अंदर ठाकश और सिर्फ एलेक्शन है मनुगुरु में एलेक्शन है और यूपी में एलेक्शन है इस तरह का भोल के डेटों पर देट किया जा रहा है जो कि अनुचित है तो फिर से आज कोट ने कल की ओपर तारीक लगा कर कल फिर से री हेरिंग को ये मामला पोस्ट किया है